हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? Hope everything is fine. तो आज हम करेंगे क्वेश्चन आंसर सेशन। काफ़ी कमेंट्स इकट्ठे हो गए थे तो सोच रहा हूँ कि आज कर डालूँ। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और if you are new to this channel, हम इस चैनल पे करते हैं drone से रिलेटेड बातें, drone से related tips, everything about drones we discuss here. तो कोई भी आपका क्वेश्चन, कोई भी आपका सुझाव हो drone से related, you can write in the comment box. और ये क्वेश्चन आंसर सेशन जो हम करते हैं रेगुलरली। बाकी आप नए चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिए और follow me on my social media accounts. और अगर आप पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं, राइटिंग में इंफॉर्मेशन चाहते हैं, तो मेरा ब्लॉग भी है dronetechdoctor.com से के नाम से लिंक दिया हुआ है, तो आप जाके drone से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पढ़ भी सकते हैं। वहाँ पर मैं आर्टिकल्स लिखता हूँ रिलेटेड टू drones. तो सबसे पहले हम लेते हैं बेगराथ रेड्डी जी, जिन्होंने दूसरी बार काफ़ी लंबा चौड़ा कमेंट किया। पहली बार इनका रह गया था, तो देखते हैं क्या लिखते हैं। Hi, your channel is awesome. You definitely deserve more subscribers. After practicing and destroying a couple of toy drones, I'm finally buying a Spark next month. I have few queries about this. Hope you answer them. My brother stays in the US and I plan to get it through him. I know that is illegal to import, but what if I take the risk and get it past security? Can I register it without any problems? So there are two questions. You want to get your drones from your friend who is abroad. तो ये चाह रहे हैं कि इनका फ्रेंड बाहर रहता है यूएसए में, वहाँ से drone लेके आएँ। तो कोई प्रॉब्लम उसमें 90% ऐसा होता है कई बार अगर आप डिसमेंटल करके लाएंगे, डिसमेंटल का मतलब है बैटरी अलग, प्रोपेलर्स अलग, बॉक्स को लेके नहीं आना है, तो ऐसे लेकर आएंगे तो 90% कोई आपको पूछेगा नहीं। छोटा spark drone है तो बड़ी आसानी से आप ला सकते हैं। 10% चांस है, बहुत कम चांस है कि वो आपका कॉन्फिस्केट करेंगे। So you can bring in this way. उसके बाद बात आती है रजिस्ट्रेशन की, UIN number लेने की, वो आपको लेना ही पड़ेगा और वो डिपेंड करता है ET approval पे। जब DJI इस कंट्री, हमारी India कंट्री में आएगी तो डेफिनेटली ET approval वो लेगी to get listed on site. तो साइट पे लिस्टिंग के लिए ET approval लेगी तो डेफिनेटली ET approval उसी को मिलेगा जो NPNT compatible होगा। तो जब वो ET approval लेंगे, इसका मतलब आपको रजिस्ट्रेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो सबके लिए सेम होंगे। तो रजिस्ट्रेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, चाहे आप यहाँ से लें drone चाहे बाहर से लें, बस वो लिस्ट होना चाहिए DJI अपना DGCA की साइट पे, digital sky platform पे, तो वो डेफिनेटली हो जाएगी। और यही आपका सवाल है, can I register on digital sky platform with drone bought outside India? या डेफिनेटली आप कर पाएंगे। जब वो ET approval से लिस्ट हो जाएगा हमारी साइट पे, तब आप कहीं से भी वो drone लें, वो डेफिनेटली रजिस्टर होगा। Is there any international warranty for DJI drones? Should I pay the insurance service from DJI in the US? I don't think so, because जो इनका <clears throat> हांगकांग में है सर्विस स्टेशन, जो एशिया में जितने भी drones होते हैं वो हांगकांग जाते हैं फॉर रिपेयरिंग। तो आपको कोई वो नहीं है इंश्योरेंस का, वहाँ भरने का कोई फ़ायदा नहीं है, आपका ऐसे ही फालतू में चार्ज लगेगा। सिर्फ drone की पेमेंट कीजिए और आ जाइए। In case of crash, I can always send it back to the States for a replacement. Will that be possible, or will DJI say you flew it outside the country so we won't replace it? Yeah, this could be there because वो एरिया के हिसाब से drones भेजते हैं। जो एशिया में drone उड़ रहा है, मैं आपको पहले ही बताया, एशिया वाले मोस्टली हांगकांग में जाते हैं और उसका भी खर्चा आपको भरना पड़ता है। उसके बाद वहाँ कोई प्रॉब्लम अगर वारंटी में है तब वो अपने आप रिप्लेस करते हैं, otherwise you have to pay. So it is no use if you are doing get कि वहाँ से लें और फिर यहाँ, नो इशू, बस आप drone खरीदें और यहाँ आ जाएँ। होप आपका क्लियर हो गया होगा सवाल। I have cleared your all points. तो काफ़ी लंबा चौड़ा कमेंट था। अब नेक्स्ट टाइम mister Gaurav Guleria, thanks for giving information. Welcome, we are here to give information, and if you want written information तो please follow my blog dronetechdoctor.com नाम, सेम नाम से साइट है, ब्लॉग साइट है मेरी, जिस पे मैं आर्टिकल्स रेगुलरली लिखता हूँ drones के ऊपर। आगे है mister Chakraborty, my comment, what is actual spark weight? Some say it is nano sim micro spark. For all, let me tell you, Spark is a micro drone. कोई भी drone जो 250 ग्राम से ऊपर है वो माइक्रो कैटेगरी में आता है, और माइक्रो कैटेगरी में you have to register it on digital sky platform जब वहाँ पर वो लिस्ट हो जाएगा। होम थिएटर जी कह रहे हैं सर आपको पता चला कि आपके व्यू कम क्यों आते हैं, because आप English ज़्यादा झाड़ते हो। English मैं तभी झाड़ता हूँ जो कोई English में पूछता है मुझसे, otherwise I talk in Hindi, हमेशा hindi में बात करता हूँ। आप एक प्रॉपर hindi में वीडियो बनाओ, व्यू कितने इंक्रीज होंगे देखना कितने व्यूज हो। हाँ बिल्कुल, मैं hindi में ही मोस्टली बनाता हूँ, एक आध जो बीच में कई लोग पूछते हैं English में तभी बनाता हूँ। तो होप आपको पता लग गया होगा। और किसी और को कुछ ऐसा है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि मैं English ज़्यादा बोलता हूँ या कम, please. Vlogger Assam sir please मुझे एक रिप्लाई दीजिए, एटी मोड घर पे अंदर रिमोट से स्टिक काम करेगा या नहीं? देखिए घर के अंदर जब आप उड़ाएंगे तो ऑप्टी या एटी मोड में से एक चलेगा। ऑप्टी मोड तब होगा जब लाइट अच्छी है, और जब लाइट भी अच्छी नहीं है, जीपीएस भी नहीं है, तब एटी मोड आ जाएगा। लेकिन घर के अंदर आपको हवा जो है इतनी नहीं होती, तो कुछ हद तक आपकी स्टिक्स काम करेंगी, लेकिन धीरे धीरे काम कर लेंगी। सर मेरा spark drone एक दिन का टेस्ट करना चाहता हूँ, वो कितना दूर तक जाए?
spark का टेस्ट करना चाहते हैं रेंज का, तो आपको बता दूं वाईफाई drone है, ज़्यादा दूर मत ले जाएं। रिमोट है तो आपका 1 किलोमीटर तक सेफ जोन है, उसके आगे जाएंगे तो ख़तरा हो सकता है। ब्लॉगर जी ने बहुत क्वेश्चन पूछा है, ब्लॉगर साहब एक और पूछते हैं, और एक बात बताओ सर, शिलोंग मेघालय इस जगह पर बहुत से लोग अपना drone खोया है, रिमोट का कनेक्शन लॉस्ट बहुत होता है इस जगह पर, मोबाइल का स्क्रीन ब्लैक हो जाता है, drone क्रैश हो जाता है। हाँ वही आपका है ना सिग्नल का प्रॉब्लम होगा। ये वाईफाई drones इसीलिए थोड़ा कौन इनका जो कह सकते हैं नेगेटिव पॉइंट यही है वाईफाई drones का कि इनका सिग्नल आपका चला जाता है, क्योंकि जो वाईफाई सिग्नल है इतना स्ट्रॉन्ग और इंटरफेरेंस को ज़्यादा, इंटरफेरेंस मतलब किसी और सिग्नल से ज़्यादा इनकी मिसमैच होने की वजह से सिग्नल वीक हो जाता है और स्क्रीन पे लिंक मतलब फ़ोटो आनी बंद हो जाती है। तो इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, इसका सोल्यूशन बस यही है कि जहाँ पर अच्छा सिग्नल हो वहीं पर उड़ाएँ और ज़्यादा दूर मत लेके जाएँ। और आपको ज़्यादा शौक़ है ज़्यादा दूर ले जाने का, थोड़ा अच्छा सिग्नल पाने का, तो थोड़ा अपग्रेड करें अपना drone, mavic pro या मैविक 2 प्रो या मैविक 2 जूम लें जिसमें ऑक्यूसिंक टेक्नोलॉजी है। कृथन एन नायक ये कह रहे हैं कि my drone is nano category, custom people are not releasing it, what is the procedure. और another example of confiscation by customs, तो मैं हमेशा कहता रहता हूँ व्यूअर्स को, ये देखिए एक और एग्जांपल आया मेरे पास, मिस्टर एन नायक, कीर्तन एन नायक, इन्होंने नैनो drone कहीं से ऑर्डर किया और इनका कन्फिस्टिकेट हो गया। तो प्लीज़ अभी इंपोर्ट मत कीजिए, मत कीजिए। अगर आपने परचेज़ करना है तो अमेज़ॉन India से कीजिए, जो भी drone अवेलेबल हैं। थोड़ा पैसा लगेगा लेकिन आपका drone कन्फिस्टिकेट नहीं होगा। बाहर सस्ते के चक्कर में जाएंगे तो चांसेस हैं। काफ़ी मेरे पास लोग आ चुके हैं। राइडिंग जॉन कह रहे हैं as a beginner digital Tello will work and is it come under nano drones. Riding John को मैंने पहले भी रिप्लाई कर दिया, yes Tello is a nano drone and it is a good beginner drone. But video जी कह रहे हैं Phantom 4 battery swelling, what should I do. देखिए आपकी बैटरी की स्वेलिंग हो रही है तो बैटरी डेट होने वाली है, मतलब पुरानी हो चुकी है, ख़राब होने वाली है। तो मैं तो यही कहूँगा बैटरी रिप्लेस कर लें और उसको अच्छे से मेंटेन करके रखें, गीली जगह से या डायरेक्ट सनलाइट वाली जगह पे मत स्टोर करें, और जब बैटरी ठंडी हो जाए तभी चार्ज करें, और 7 दिन में एक बार बैटरी को रेस्ट दें। ये जब चीज़ें करेंगे तो आपकी बैटरी अच्छी रहेगी। और अगर ऐसे जैसे आप कह रहे हैं फूल रही है या स्वेल कर रही है तो इसका मतलब यही है कि आपकी बैटरी ख़राब होने वाली है, उसको छोड़ दें, नहीं तो drone के अंदर कुछ इलेक्ट्रोलाइट वगैरह कुछ प्रॉब्लम आ गई तो ज़्यादा पंगा पड़ेगा, तो नई बैटरी ले लीजिए। तनवीर आलम कह रहे हैं सर आपका नंबर मिलेगा, नंबर मैं अभी शेयर करूँगा ज़रूर। Madan Mohan Rao, thank you very much for your videos. I am trying to fly drone for a scientific experiment. I want to fly till 4 kilometre, is it possible?
If not possible to fly till 4 kilometre, what is the possible limit, please help me. देखिए, drones के बेसिक एथिक्स यही हैं कि आप उसको अपनी आंखों के सामने लाइन ऑफ साइट में रखें टू बी सेफ, क्योंकि जितना मर्जी अच्छा सिग्नल हो, जितना अच्छा तगड़ा drone क्यों ना हो, जितनी मर्जी अच्छी रेंज क्यों ना हो, it is always risky if you take away from your line of sight. तो 4 किलोमीटर बहुत ज़्यादा दूरी है मेरे हिसाब से, 1 किलोमीटर के रेंज में आपको दिखता रहेगा drone छोटा सा, तो उसी रेंज में रखें। और रूल्स की बात करें तो रूल्स में तो यही है कि आप लाइन ऑफ साइट में रखें drone, एंड हाइट में जाएँ तो 200 फीट से ज़्यादा मत लेके जाएँ। और अगर आपके पास लाइसेंस है then you can go above that height. Travel store by Saurabh, ये वही हैं मिस्टर सौरभ जिनके बारे में मैंने आपको बताया था। एटी मोड में इनका drone क्रैश हो गया था लेकिन बच गया था। And he is saying nice information bro, never fly ever fly a drone in ATTI mode. वो भी मैंने आपको बताया था, 99% will crash your drone. I suggest if your drone is in opti mode then you also don't fly. Opti mode मुझसे पहले आता है। ऑप्टी मोड तब आता है जब आपका drone ज़्यादा ऊंचाई पे नहीं है और GPS signal नहीं है, यानी इंडोर्स में आता है या जहाँ वहाँ पर आता है जहाँ पर सिग्नल नहीं है, तो वहाँ पर आप ना ही drone आए तो बेटर है। अमित पवार जी भी कह रहे हैं सर मुझे आपका नंबर मिलेगा, मैं सबको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में डालूंगा। मैं नंबर थोड़ा एक नया लेने वाला हूँ, काफ़ी लोग पूछ रहे हैं। सीमा शौकीन कहना है buy Eachine E58 please, I want to buy. देखिए, जो आप drone की बात कर रहे हैं E58, if it is available in India then buy it, otherwise बाहर से मत लीजिए, कन्फिस्टिकेट हो सकता है। अभी मैंने आपको एग्जांपल बताया। XYZ कहते हैं EHang 184 has been in that state for like 3 years now, why is still not sold in the market? I believe there is a massive problem with that drone, perhaps waiting for battery tech to catch up, or reliability problem with the motors or flight control issues. XYZ, yeah, you could be right. He is talking about EHang drone. That is a human drone जो आपका कैरी कर सकता है, उसके ऊपर उन्होंने कमेंट किया है। Yeah, you are right, but problems with these drone is they are not in the market yet, they are in the testing stage. When all security checks and everything will be, मतलब safety checks will be over, then they will be in the market, so you have to wait. Tanveer Alam sir, आप रिप्लाई नहीं करते हो, या मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप अपने फ्रेंड से अमेरिका से drone मंगवा सकते हो, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? ये वही सवाल पूछ रहे हैं। मैंने आपको बता दिया कि कन्फिस्टिकेट होने के चांसेस 10% है अगर आप उसको छुपा के या डिसमेंटल करके लाते हैं, अदरवाइज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर it's not 100% safe, मैंने आपको पहले ही बता दिया था। गोश कह रहे हैं आप सर, आप तो सीधा फ़ोन पे गाली ही दे डाले मोहतरमा को। <laughs> या मोहतरमा ने काम ही ऐसा किया था तो गुस्सा आ रहा था।
Really it's awesome gadget. My brother Rahul Malhotra is talking about Osmo Action. तो कौन कौन ले रहा है Osmo Action, please comment box में लिखिए। Is this available in India? या थोड़ी दिनों में आ जाएगा India में डेफिनेटली। India में प्राइस किस टाइप प्राइस आ रहा होगी, गोप्रो से कम है थोड़ा रेट में। और शौर्य गोयल कह रहे हैं रिपोर्ट टू RBI, जो फ्रॉड की मैंने फ़ोन बताया था। Tell me whether I should buy Osmo Pocket और ऑस्मो एक्शन। तो उन्होंने रिलायबिलिटी के हिसाब से पूछा था, थोड़ा स्ट्रॉन्ग बिल्ट में, तो ऑस्मो एक्शन is better. आपका नंबर मिलेगा, एक और आ रहे हैं। सादिक कह रहे हैं वाह क्या गाली दी आपने डॉक्टर जी, छा गए, thank you. कई बार अंदर से भारतीय निकलता है ना, तो ऐसे होता है। ईश्वर कह रहे हैं do you sell drones? अभी तो मैं सेल नहीं करता, फ्यूचर में जब सब लीगलाइजेशन हो जाएगा तो डेफिनेटली I will sell. तो ये था आज का सेशन, 14 मिनट का हो गया, काफ़ी लंबा वीडियो हो गया, पर आपका रिक्वेस्टेड वीडियो होता है, तो होप आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे ब्लॉग को फॉलो करें, नए हैं तो सब्सक्राइब करें चैनल को, और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें। Thank you.